हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Realme X7 Max के एप्लीकेशंस हाइड सिस्टम के बारे में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। सो गाइस, आप लोग अगर अपने फ़ोन में कोई भी एप्लीकेशन को हाइड करना चाहते हैं, ठीक है ना, हाइड करना चाहते हैं, चाहे वो डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन रहे या फिर एपीके रहे या फिर कोई भी एप्लीकेशन आप लोग यूज़ कर रहे हैं अपने फ़ोन में, तो वो एप्लीकेशन को आप लोग हाइड करेंगे। और हाइड करने के बाद वो आप लोग को ना ही बैकग्राउंड में नज़र आएगी, ना ही आप लोग के होम स्क्रीन में वो नज़र आएगी, ठीक है ना। उसका कोई भी नोटिफिकेशन आप लोग को प्राप्त नहीं होगा। एंड सबसे अच्छी बात कि ये फीचर को यूज़ करने के लिए आप लोग को अलग से कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा, ये आप लोग को डिफ़ॉल्ट में ही फीचर रियलमी में प्रोवाइड किया जाता है। इसके लिए आप लोग सेटिंग ओपन करेंगे और यहाँ पे हम जो है प्राइवेसी वाली सेटिंग में क्लिक कर देंगे और प्राइवेसी प्रोटेक्शन में हमें ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे हाइड ऐप्स का, इस पर क्लिक कर दीजिएगा, या फिर आप लोग सिंपल तरीके से सर्च भी कर सकते हैं। अगर आप लोग यहाँ पे इंटर करेंगे तो आप लोग को अपना पासकोड डाल देना है। जो भी पासकोड आप लोग डालें कृपया उसको नोट करके रख लेना है, क्योंकि अगर आप लोग इसको भूलते हैं तो आप लोग को प्रॉब्लम हो सकती है। तो मैं नहीं चाहता आप लोग भूलें, इसलिए आप लोग अपना पासकोड ध्यान पूर्वक ही डालें। उसके बाद जितनी भी एप्लीकेशंस रहती है आप लोग के फ़ोन में, सारी की सारी एप्लीकेशंस यहाँ पे आ जाती है। अब यहाँ पे जो भी एप्लीकेशन को आप लोग को हाइड करना है, आप लोग काफ़ी आसान तरीके से हाइड कर सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे फेसबुक हाइड कर देता हूँ, ठीक है ना। फेसबुक हाइड करूँगा, इस पर मैं टैप करूँगा तो ये मैंने इसको जो है रिसेंट टास्क से भी हाइड कर दूंगा और इसका नोटिफिकेशन भी आएगा। जैसे यहाँ पे मैं दिखा दूँगा आप लोगों को, यहाँ पे मेरे फ़ोन में फेसबुक था, अब वो फेसबुक हट चुका है, ठीक है ना। अगर मैं सर्च करके भी दिखा दूँ आप लोग को यहाँ पे फेसबुक, तो यहाँ पे भी जो है वो फेसबुक नज़र नहीं आता, ठीक है ना। एंड अगर मुझे इसको फिर से अनहाइड करना है तो वही फीचर में जाऊँगा, अपना पासकोड डालूंगा, उसके बाद ये जो दिखा रहा है यहाँ पे हिडन ऐप्स में, इसको मैं अनटिक कर दूंगा। तो यहाँ पे अब मेरे फ़ोन में जो फेसबुक भी आ जाएगी, देखते हैं फेसबुक यहाँ पे आ चुका है। तो इस टाइप से जो है ये फीचर वर्क करता है एंड काफ़ी आसान तरीके से आप लोग किसी भी एप्लीकेशन को हाइड यहाँ पे कर पाएंगे। उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.